बिना टी शर्ट के वीडियो बनाने का भी अपना मज़ा है। खैर मित्रों, आप जानते हैं UPSC की एग्ज़ाम तीन स्टेज में ली जाती है। पहला होता है prelims यानी एमसीक्यू, फिर होता है Mains यानी descriptive, and lastly there is interview. Now within this mains exam आप जानते हैं कि General Studies के चार पेपर होते हैं, फिर essay paper, optional subject, Indian and English language paper. पिछले कुछ वर्षों से ये Coaching Mafia और कुछ बिकाऊ Toppers ने एक प्रोपोगेंडा शुरू किया है कि मैं तो UPSC तैयारी के DAY1 से ही Mains Answer Writing करती थी, और जब कोई टॉपर ऐसा बोलना शुरू कर देगा तो ऑब्वियसली जो फर्स्ट अटेम्प्ट वाले हैं वो भी नए बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि क्या सच में UPSC Answer Writing day one से ही शुरू कर देनी चाहिए अपनी तैयारी के। Should I start practicing mains answer writing from day one of UPSC preparation? और अगर नहीं, then why do this coaching mafia and sell out toppers keep lying and speaking partial truths about it? क्यों ये लोग झूठ या आधा सच बोल के आपको गुमराह कर रहे हैं? और अगर पहले दिन से Mains Answer Writing नहीं करनी है तो फिर कौन से दिन से हमने Mains Answer Writing की प्री, प्रिपरेशन शुरू करनी चाहिए? और उससे भी पहले कुछ प्री रिक्विजिट्स, पूर्व शर्त है कि नहीं कि अपना थोड़ा सिलेबस कंप्लीट होना चाहिए वगैरह। सेकेंडली, आजकल बहुत सारे डेली Answer Writing प्रैक्टिस के नाम पर इरेलीवेंट टाइप के मॉक क्वेश्चन बनाए जाते हैं जिसका UPSC रियल एग्जाम के प्रीवियस ट्रेंड्स के साथ कुछ मेलजोल है नहीं, बस ऐसे कुछ भी लिख दिया, इस पे Answer Writing करो और पब्लिक बेफिजूल पूरा दिन टाइपिंग करती रहती है। So how not to get fooled into writing irrelevant mock test. Secondly, अगर आपने जल्दी से टाइम लिमिट में Mains के आंसर कंप्लीट करने हैं तो कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जिसके इंट्रोडक्शन, कंक्लूजन के टेम्पलेट पहले से रेडी होने चाहिए, तो वो प्रक्रिया हम कैसे करें। कई बार ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं जहाँ पर हमारे पास अच्छा मटेरियल, स्पेसिफिक मटेरियल नहीं होता, तो कैसे कुछ फॉडर मटेरियल की मदद से we can assemble some average to good quality answer. Then कुछ लोग जवाब तो लिखते हैं बट उनका पूरा जो आउटलुक होता है it is it is as if like उसको कुछ भी प्रश्न पूछो, हमारे डिस्ट्रिक्ट में ऐसा होता है, हमारे गांव में ऐसा होता है, this type of example and case study लिख के वो अपना जवाब बनाते हैं, then you will not get good marks. So how to cultivate an outlook that is suitable for the national and international level type of answers. Grammar, spelling, vocabulary, ये सबको ठीक कैसे किया जाए एंड सो ऑन। तो बहुत सारे अलग अलग आयाम हैं, over the period of time अलग अलग वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। फिर ये आजकल उदय भाई जैसे बहुत सारे लोग आलू ले लो, प्याज ले लो, Mains का मॉक test series ले लो, बहुत सारा मार्केट में मटेरियल बिक रहा है। So should I join a paid mains answer writing test series और not? And secondly, if yes, then at what time should I join such test series? फिर कुछ Toppers बोलते रहते हैं मैं तो हर जवाब में चार्ट बना देती थी, इससे समय की काफ़ी बचत होती है।
That is correct up to certain extent. लेकिन फिर ये भी प्रश्न होता है कि अगर हमने जवाब में कुछ लिखना है कि सूर्य पूर्व दिशा से उगता है तो क्या उसका भी ऐसा प्राकृतिक चित्र बना के देना है? क्या हर एक जगह पर रिक्वायर्ड हो कि नहीं हो, मारपीट के नक्शा और चार्ट बनाना ज़रूरी है क्या? Do I have to draw flow charts and diagram in each and every answer? ये भी मैं आपको आगे बताऊंगा। फिर कुछ लोगों को बहुत बोर्ड एग्जाम लेवल के क्वेश्चन रहते हैं। शुड आई आंसर, मैंने आंसर को अंडरलाइन करना चाहिए कि नहीं, हेडिंग और सब हेडिंग बनाने चाहिए कि नहीं, ब्लू पेन से लिखना है या ब्लैक पेन से, जेल पेन इस्तेमाल करूँ कि बॉल पेन इस्तेमाल करूँ, हाईलाइटर का प्रयोग करना है कि नहीं, एंड सो फॉर्थ। कुछ लोग ये भी डर में रहते हैं कि मेरी हैंड राइटिंग अच्छी नहीं है तो क्या मैंने कोई कैलीग्राफी क्लासेस, सुलेखन के कोचिंग क्लासेस चलते हैं वो ज्वाइन करने चाहिए। And similar type of questions for the optional subject कि उधर वैकल्पिक विषय में भी DAY1 से Answer Writing ki Pipudi बजाने है कि नहीं, क्योंकि ये Coaching Mafia और कुछ बिकाऊ Toppers तो उधर भी ऐसा ही गुमराह करना शुरू कर रहे हैं। So one by one will see that. एक वीडियो में सब कवर नहीं होगा, चार पांच वीडियो में ये बनाने पड़ेंगे। लेकिन सबसे पहला और सबसे महत्वपूर्ण सवाल ये है, should I start mains answer writing from day one of UPSC preparation? मेरा इसमें जवाब ये है कि मैं आपको दो सवाल अभी देता हूं। पहला सवाल है साइक्लोन अम्फान के बारे में जो अभी Current Affairs में चलता है। दूसरा सवाल है सेकंड वर्ल्ड वॉर के बारे में। वैसे तो वो हिस्टोरिक इवेंट है लेकिन 2020 में उसका सेवेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी हो रहा है। ये वाली तारीख को मतलब उसका अंत हुआ था, ऐसे पचहत्तरवीं उसकी शताब्दी है। तो ये लेक्चर में मैं आपको इसके दो सवाल पे हम चर्चा करेंगे। अगर आप सिर्फ एक दिन की पढ़ाई करके इन दोनों प्रश्नों के अच्छे जवाब लिख सकते हैं तो हाँ, आप DAY1 से Mains Answer Writing ki Pipudi बजा सकते हैं। नहीं कर सकते, well then you should study first and then you engage in this type of nonsense. So if you can handle the next two questions in a satisfactory manner, then only you should start it from day one. तो पहला प्रश्न, in the aftermath of the recent cyclone Amphan, examine critically the reasons behind India's vulnerability to cyclones and suggest steps to reduce it. 250 words, mains paper 3 disaster management के लिए मॉक क्वेश्चन। चक्रवातों के प्रति भारत की भेद्यता के कारणों की वल्नरेबिलिटी की जांच करें, क्यों हम वल्नरेबल हैं और इसे कम करने के लिए क्या कदम उठा सकते हैं वो आप सुझाइए। आपदा प्रतिबंधन जो कि Mains पेपर 3 का पार्ट है उसमें ये Answer Writing मैं आपको दे रहा हूँ। और आप में आप इसमें भी आजकल का तमाशा जानते हैं कि ऐसा एक आध स्टेटमेंट लिख दो, फिर नीचे मुझे एक आध कोई न्यूज़पेपर का कॉलम का लिंक डाल देना चाहिए, the Hindu opinion, this double disaster, Amphan cyclone, और बस ये आर्टिकल अपना हो गया डेली Answer Writing चैलेंज के नाम पे वेबसाइट, फेसबुक, टेलीग्राम पे डाल दो। और जनता में भी मास हिस्टेरिया मतलब सामूहिक पागलपन चलता है कि डिजिटली दो तीन जगह से वो कॉलम पढ़ लूँगा और फिर मैं आंसर बना दूंगा और मैं बन गया मसीहा। So is it useful to do this exercise from day one of preparation और नॉट?
Let us see. ये जो साइक्लोन अम्फान का प्रश्न है, इंट्रोडक्शन में आप क्या करेंगे, उसको डिफाइन करना पड़ता है, what do you understand by the term cyclone. फिर बॉडी पार्ट वन में आप लिखेंगे कि क्यों भारत इसके अंदर वल्नरेबल है। तो अपनी वल्नरेबिलिटी आप सोचिए दो कारणों से है। एक तो है नेचुरल रीजंस कि जहाँ पर large body of water is there, temperature ये सेल्सियस से ये सेल्सियस की रेंज में रहता है, वो कुछ ट्रॉपिकल के एरिया में आते हैं। अगर ऐसे कुछ जियोग्राफिकल फैक्टर है तो साइक्लोन होने के चांस बढ़ जाते हैं। लेकिन ये क्या पहले दिन से ही पूरा अपने को ब्रह्म ज्ञान हो जाएगा? नहीं, उससे पहले तो आपने Mains पेपर वन जियोग्राफी, उसका सब टॉपिक फिजिकल जियोग्राफी, उसका भी सब टॉपिक क्लाइमेटोलॉजी, हवामान शास्त्र, वो आपने पढ़ना होगा, तब आपको ये आएगा। फिर आपने दूसरे भी कुछ मैन मेड फैक्टर्स की चर्चा करनी होगी, जैसे कि साइक्लोन आता है लेकिन रास्ते में अगर बहुत सारे मैंग्रोव के जंगल हैं तो वो साइक्लोन की स्पीड को वहाँ जितना पानी और हवा आ रही है उसको थोड़ा धीमा कर देगा, तो हम शहर में रहते हैं तो बच जाएंगे, बफर प्रोटेक्शन। लेकिन because of this urbanisation, industrialisation, pollution and all those things, ये mangrove and forest cover is getting destroyed. तो ये भारत को वल्नरेबल बनाता है और ये हो गया एक मैन मेड फैक्टर। लेकिन ये भी क्या पहले दिन में ब्रह्म ज्ञान हो जाएगा? नहीं, इससे पहले ज़रूरत होगी कि आपने Mains पेपर वन और वहाँ पर भी ज्योग्राफी और सब टॉपिक है अर्बनाइजेशन प्रॉब्लम्स एंड रेमेडीज़, फिर एक अलग से Mains पेपर थ्री में एनवायरनमेंट रिलेटेड इश्यूज, ये सब पढ़ा होगा तो आपके पास ये सब मुद्दे तैयार होंगे। Then body part two, suggest the steps to reduce vulnerability. तो वल्नरेबिलिटी कम करनी है, then you have to talk something about disaster related adaptation and disaster mitigation. Adaptation और मिटिगेशन ये दोनों समान चीज़ नहीं है, वो अलग-अलग हैं। उसमें आप जो सजेशन देंगे उसके भी प्रकार अलग-अलग होते हैं। एक ऐसी चीज़ है जो पहले से करनी है, एक ऐसी की जो बाद में करनी है, एक ऐसी की जो हमने मान लेना है कि डिजास्टर आएगा ही और हमने उससे बचने के लिए क्या-क्या करना होगा। So like that adaptation, mitigation, preparedness अलग-अलग टर्म्स हैं। बिना पढ़े लोग कहीं पर भी कुछ भी वर्ड यूज़ करते हैं और फिर प्रोफेसर अच्छे मार्क देते नहीं। सो अगेन दिस रिक्वायर्स कि आपको Mains पेपर थ्री और वहाँ पर डिजास्टर मैनेजमेंट की थियरी आपने पढ़ी हो तब आपको पता होगा कि एडप्टेशन इसको बोलते हैं, मिटिगेशन इसको बोलते हैं, वल्नरेबिलिटी ये होती है, प्रिपेयर्डनेस और रिजिलियंस इसको बोलते हैं। एंड लास्टली कंक्लूजन। तो कंक्लूजन में आप कुछ गरीबों की बात कर सकते हैं कि कैसे डिजास्टर में परेशान होते हैं या sustainable development goals, and therefore we have to increase our preparedness, we have to reduce our disaster vulnerability. तो मतलब कितना सारा आपके पास अलग-अलग जगह से थोड़े-थोड़े एक दो एक दो सेंटेंस होने चाहिए, तब जाके अच्छे से हम लोग ये 250 वर्ड्स में लिख सकते हैं। न्यूज़पेपर में किसी ने सिर्फ एक कॉलम लिख दिया और मैं आपको उसका लिंक दे दूं कि ये बेटा एक कॉलम पढ़ लो और इसमें से जवाब बना दो, well that will not help you. अगर ऐसा सिर्फ एक कॉलम पढ़ के आप जवाब लिखेंगे तो वो अच्छा जवाब नहीं होगा, वो साधारण किस्म का जवाब ही होगा। नॉट एन एक्सीलेंट और good quality answer, only an average type of answer. और साधारण किस्म का जवाब लिखेंगे तो असाधारण मार्क तो नहीं मिलेंगे, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मार्क नहीं मिलेंगे, साधारण एवरेज मार्क ही मिलेंगे। So how does it hurt you?
Mains paper one two three में ट्रेंड कुछ ऐसे रहता है कि कुल मिलाकर हर एक पेपर में ट्वेंटी क्वेश्चन होते हैं। उसमें से दस क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो दस मार्क के होते हैं, मतलब हंड्रेड मार्क हुए। दस क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो कि पंद्रह मार्क के होते हैं, तो around that is one fifty words. तो कुल मिलाकर टू फिफ्टी वर्ड का एक पेपर ऐसे, पेपर वन टू थ्री। फिर एथिक्स का पेपर फोर भी होता है, बट वहाँ पर कुछ बार ऐसा होता है ट्वेंटी फाइव मार्क्स का भी बना देते हैं प्रश्न वगैरह। एनीवेज, बट सपोज जो पेपर चेक कर रहा है वो इवेल्युएटर या प्रोफेसर ने अपना एक बेंचमार्क तय करके रखा है कि ये जो टेन मार्क्स या वन फिफ्टी वर्ड का क्वेश्चन है उसमें मुझे अच्छा जवाब दिखेगा तो मैं पाँच से छः मार्क दूंगा, बहुत अच्छा दिखेगा तो सात मार्क दूंगा, और अगर एवरेज टाइप का होगा तो चार या उससे कम दूंगा। क्योंकि ये ह्यूमैनिटीज़ के सब डिस्क्रिप्टिव पेपर्स हैं, तो ऐसा नहीं आपको दस में से दस मार्क देंगे, नहीं, वो बहुत खींच के सात के पास उसकी पेन रुक जाएगी। सिमिलरली सपोज फिफ्टीन मार्क का प्रश्न पूछा गया टू फिफ्टी वर्ड्स, तो हो सकता है अच्छे जवाब में छः से सात मार्क आपको मिल जाए, एवरेज है तो पाँच है उससे कम, और बहुत एक्सीलेंट तो वो आपको आठ मार्क दे सकता है। In real exam what will happen, suppose twenty question है तो उसमें से आप समझिए कि पाँच तो एवरेज किस्म के जवाब आप लिख पाएंगे। वो इसलिए क्योंकि ऐसा नहीं कि सब कुछ पढ़ के गए उसी में से पेपर निकलता है। कई बार obscure type of questions are asked जो कि हमारे पास कंटेंट नहीं होता, तो अच्छा जवाब हम लिख नहीं पाते। कुछ बार टाइम लिमिट अपनी कम हो रही है और उसके कारण पॉइंट्स तो है बट पूरे लिख नहीं पाएंगे। सो सपोज ट्वेंटी में से पाँच हमने एवरेज लिखे, ट्वेल्व हमने गुड क्वालिटी के लिखे और एक्सीलेंट तीन लिखे। एक्सीलेंट ट्वेंटी में से ट्वेंटी सभी एक्सीलेंट नहीं लिख सकते। मित्रों, ये कोई वीडियो गेम नहीं कि हर बार हम गोली मारे तो वो मर जाए और हमें कुछ नहीं हो। इन रियल एग्ज़ाम UPSC के अंदर बहुत कम बार ऐसा दिखेगा कि आपने जो बाय हार्ट प्रिपेयर करके गए थे, सपोज स्मार्ट सिटी या ऐसा कोई बड़ा टॉपिक जो बहुत हाई प्रोफाइल भी था, आपने बहुत दिल से तैयार किया था और उसमें से कोई प्रश्न आए, सो वर्बेटिम आंसर आप एक एक मुद्दा रटा हुआ लिख सके ऐसा सीन बहुत कम बनता है। तो मे बी थ्री और फोर एक्सीलेंट जवाब आप लिख सकते हैं, बाकी रियल एग्जाम में तो ज़्यादातर गुड क्वालिटी में आपके जवाब बनेंगे। So it is not possible to write excellent in each the answer. तो अगर सपोज ऐसा आपका कुछ अटैम्प्ट हो रहा है कि बीस में से तीन एक्सीलेंट, बारह गुड और पाँच एवरेज लिखे आपने, this will रफली ट्रांसलेट टू अराउंड हंड्रेड से हंड्रेड फिफ्टीन मार्क मिलेंगे आपको टू फिफ्टी मार्क्स में से, डिपेंडिंग कि आपने ये जो गुड और एक्सीलेंट में जो जवाब लिखे वो दस मार्क वाले थे या पंद्रह मार्क वाले, तो थोड़ा बहुत कम ज़्यादा होते रहेगा। बट माय पॉइंट इज़, ये अगर आप एवरेज क्वालिटी के जवाब बहुत ज़्यादा लिखेंगे, क्योंकि DAY1 से Answer Writing प्रिपेयर करेगा वो आदमी का DAY1 में तो कोई कंटेंट होगा ही नहीं, तो वो ऐसे फटीचर जवाब का तो फटीचर मार्क ही आएगा। So more average number of average quality answers are written, then what will happen, एक तो Mains का कट ऑफ क्लियर नहीं होगा, आपको इंटरव्यू कॉल नहीं मिलेगा। दूसरा, इंटरव्यू कॉल मिला बट जो Mains प्लस इंटरव्यू के मार्क्स ऐड करेंगे तो आपका फाइनल सिलेक्शन में आ नहीं पाएंगे मेरिट में। और अगर मेरिट में आ भी गए तो आपका मेरिट नंबर इतना पीछे होगा कि वो Indian information service, postal service वगैरह कोई नीचे वाली सर्विस मिलेगी, जो I S I P S बनने का ख्वाब होगा वो शायद पूरा नहीं हो पाएगा।
So that is the consequence of not doing the things in a proper and systematic manner. वापस आते हैं, बात कर रहे थे mains paper 3 disaster management, cyclone related जवाब देख रहे थे। अब उसका कंक्लूजन सपोज 250 वर्ड्स में पूछा गया, देन इट इज एक्सपेक्टेड कि कंक्लूजन जरा आपने अच्छा लिखा। So let us try this. Conclusion, निष्कर्ष हम कुछ ऐसा लिख सकते हैं, a large number of Indian population lives below the poverty line, गरीबी रेखा के नीचे लोग रहते हैं। Many of them lack the social security in jobs and they do not have insurance cover for their life और प्रॉपर्टी और एनिमल्स। ना उनको नौकरी में कोई सामाजिक सुरक्षा है कि नौकरी पे नहीं जाएगा फिर भी मैटरनिटी बेनिफिट मिलेगा या कुछ अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस मिलेगा, और ना ही उसके पास कुछ बीमा कवच है कि मर गया या उसके भेड़ बकरी मर गई या घर टूट गया तो कोई पैसा देगा। Therefore any type of disaster plummets them towards more poverty, destitution and death. कोई भी आपदा आएगी वो गरीब और गरीब हो जाएगा, मर जाएगा, भिखमरी की हालत में आ जाएगा। So need of the hour is to increase the resilience against all type of disasters including, प्रश्न में आपको जो लिखा है वो डिजास्टर का नाम छाप देना है। अर्थक्वेक का भी बोल सकते हो, साइक्लोन भी, सुनामी भी, वॉल्केनो भी, जो आपको ठीक लगे, जो पूछा गया है। तो अब देखिए ये जो हमने टेम्पलेट बना दिया हर डिजास्टर में काम आ सकता है, लेकिन ये भी बनाने के लिए और दिमाग चलाने के लिए भी आपको थोड़ी इकोनॉमी की समझ होनी चाहिए कि भाई ये फाइनेंशियल इंक्लूजन होना चाहिए, नहीं होगा तो ये लोगों के पास इंश्योरेंस कवर नहीं होगा, ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट को अफेक्ट करता है। ये सब थोड़ी बहुत समझ होगी तो इधर उधर से आप मसाला जोड़ के ये सब्जी बना सकते हैं, ऐसा कंक्लूजन। तो ये सारा नॉलेज भी मतलब एक ही दिन में एक न्यूज़पेपर कॉलम पढ़ा और आपको सारा ब्रह्मज्ञान हो जाएगा, हाउ इज़ दैट पॉसिबल? तो मतलब ये रैंडमली कोई भी एक कॉलम पढ़ के जवाब लिख दूँ DAY1 से, ये कोई स्मार्ट वर्क नहीं है, ये गधा मजूरी है जो रिजल्ट अच्छा नहीं देती। आपने हार्ड वर्क नहीं करना, आपने स्मार्ट वर्क करना है। फॉर एग्जाम्पल, ये रैंडमली एक सब्जेक्ट दूसरे सब्जेक्ट की Answer Writing की पिपुड़ी बजाना बंद करके अगर आप ब्लॉक पसंद करें कि डिजास्टर मैनेजमेंट में एक बार पढ़ लेता हूँ और फिर उसके सभी आंसर की थोड़ी प्रैक्टिस करता हूँ। So suppose you start like that कि पहले छः दिन आपने डिजास्टर मैनेजमेंट, ज्योग्राफी के जो एंगल थे वो सब देख लिया और फिर आप एक साथ जवाब देखता या बनाना शुरू करते। Then it becomes very easy क्योंकि सीधे सीधे टेम्पलेट अपना छपना शुरू हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल साइक्लोन, तो साइक्लोन के कुछ भी पूछा जाए इंट्रोडक्शन क्या होगा, it is an adverse weather phenomena wherein X things happens. Suppose flood का पूछ ले तो उसमें भी सिमिलर फॉर्मेट में टेम्पलेट छप जाएगा, it is an adverse weather phenomena जहाँ पर ये होता है, बारिश ज़्यादा होती है। ड्रॉट्स, ड्रॉट मतलब वो सूखा या अकाल, it is an adverse weather phenomena जहाँ पर पानी कम आता है। फिर सुनामी, तो सुनामी में क्या बोलेंगे, एडवर्स वेदर फिनोमिना नहीं, it is an adverse geophysical phenomena जहाँ पर क्या होता है समंदर में भूकंप आ जाता है और लहरें अपने कोस्टल एरिया को बर्बाद करती है। तो मतलब एक साथ हमारे बहुत सारे टेम्पलेट तैयार हो गए, तो याद करना भी आसान है और रियल एग्जाम में छापना भी बहुत आसान है।
फिर बॉडी में आपने लिखना होगा ये सभी डिजास्टर में। Then you will talk about something like natural factors and some man made factor. Of course natural factor इनके अलग अलग हो सकते हैं, साइक्लोन, फ्लड, ड्रॉट, सुनामी के, लेकिन मैन मेड फैक्टर्स है उसमें तो बहुत सारे ऐसे कॉमन टॉपिक है कि एक बार आपने तैयार कर लिया तो हर जगह काम आएंगे। जैसे मैन मेड फैक्टर में अर्बनाइजेशन, डिफॉरेस्टेशन, उसके चलते अपनी वल्नरेबिलिटी हर जगह पे बढ़ी रही, चाहे साइक्लोन देखो, फ्लड देखो या सुनामी। देन बॉडी पार्ट टू में सपोज आपको पूछा जाए हाउ टू रिड्यूस वल्नरेबिलिटी या how to increase the preparedness, तो उसके अंदर आप आपको कुछ जगह पर थोड़े थोड़े टॉपिक बदलेंगे, बट एक टॉपिक यहाँ पर भी कॉमन हो जाएगा कि we should try for afforestation to break the speed of water and waves. ज़्यादा पेड़ पौधे लगाएंगे हम लोग तो जो भी आ रहा है, चाहे सुनामी आ रही है, साइक्लोन आ रहा है, फ्लड, तो उसकी गति थोड़ी धीमी हो जाएगी, और ज़्यादा पेड़ लगाए तो ड्रॉट भी थोड़ा, मतलब बारिश अच्छी होगी वगैरह से अच्छा हो सकता है। एंड लास्टली द कंक्लूजन. तो कंक्लूजन का टेम्पलेट तो अभी दो तीन स्लाइड पहले जो हमने देखा वही छाप देना है कि सब लोग गरीब हैं, इंश्योरेंस कवर और सोशल सिक्योरिटी के प्रॉब्लम, तो उनको और गरीब नहीं होना देना है। Then we must do more preparedness of the disaster. यानी कि अगर आपने कंटिन्यूसली तैयारी करके फिर एक साथ Mains Answer Writing प्रैक्टिस करी, you will gain more like this. लेकिन ऐसा नहीं करते हुए ये जो मास हिस्टेरिया, सामूहिक पागलपन चल रहा है कि डेली Answer Writing के नाम पर रैंडम सीक्वेंस में कोई भी आपको कोई Current Affairs का टॉपिक दे दे और आप बाकी सब काम छोड़ के इसमें लग जाओ। फॉर एग्जाम्पल, पहले दिन आपको ज्योग्राफी में साइक्लोन की Answer Writing सपोज आपने करी, फिर दूसरे दिन आपको बोला जाए इकोनॉमी में ये आत्मनिर्भर भारत आया है तो उसकी Answer Writing करो और एक आध कॉलम का लिंक दे दिया जाए। तो अब आप समझिए उसका आप जब इंट्रोडक्शन बनाएंगे तो वो साइक्लोन के साथ तो रिलेटेड नहीं है, उसके बॉडी पार्ट भी साइक्लोन के साथ रिलेटेड नहीं है। कंक्लूजन में हाँ कहीं थोड़ी बहुत पॉवर्टी की बात हो सकती है, but Atmanirbhar Bharat requires more thing like GDP and other issues. तो ये ऐसी चीज़ें हैं कि ब्रेन का जो पूरा फ्लो है वो डिसरप्ट हो जाता है। So brain cannot correlate them and then it is becoming difficult to remember it for a longer period of time. जैसा कि इधर हमने एक बार में ही छापा ये सब साइक्लोन, फ्लड, ड्रॉट, सुनामी और अपने को मदद मिल गई। फिर सपोज तीसरे दिन आपको बोले कि अब इंटरनेशनल रिलेशन में ये इंडिया और नेपाल के बीच काला पानी का मुद्दा चल रहा है तो तुम उसका कुछ Answer Writing करो। Well that is now not related with the Atmanirbhar Bharat, तो इंट्रोडक्शन, बॉडी, कंक्लूजन वो सब अलग हो जाएगा। तो ये इधर उधर की फ्रेगमेंटेड प्रिपरेशन में आपका स्पेशलाइजेशन एक एक टॉपिक पर सब्जेक्ट एक्सपर्टीज बन नहीं पाएगी। आप जानते हैं UPSC Mains का सिलेबस, Mains पेपर वन में आता है history, social science, geography. Mains paper two में आता है polity and governance, welfare schemes, international relation. Mains paper three में आता है economy, agriculture, science, disaster and environment related issues and internal security and cyber security. Mains paper four में है एथिक्स की theory and then case studies.
तो मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि जब आपने साइक्लोन का आंसर लिखना है तो उससे पहले जाकर एथिक्स का सिलेबस कंप्लीट करो, ऐसा मैं नहीं बोल रहा हूँ। मैं ये कह रहा हूँ कि पहले कम से कम आपने ये डिज़ास्टर और जियोग्राफी का सिलेबस तो कंप्लीट किया होना चाहिए, तब आप कुछ अच्छा लिख सकते हैं, right. So at least you should finish physical geography and disaster management first. थोड़ा और टाइम बचे तो एनवायरनमेंट भी थोड़ा पढ़ लो, तो आप अच्छे वाला कुछ जवाब बना सकते हो। लेकिन ये सब करने के लिए एक दिन में तो होगा नहीं, it may require one week two week, depend कि आपको कितनी जल्दी आप उसको तैयार कर सकते हैं। तो मतलब DAY1 से ही Answer Writing करेंगे तो वो कहता भी दीवाना और सुनता भी दीवाना, ऐसी सब बातें चल रही है। यानी कि आइडियल तरीका ये है कि DAY1 2 3 4 5 6 जितने भी दिन लगे, लेकिन एक आप सिलेबस का पूरा ब्लॉक कंप्लीट करिए और फिर आखिरी में उसकी जो भी Answer Writing की प्रैक्टिस आप सब्जेक्ट वाइज या टॉपिक वाइज तरीके से करिए। ये नहीं कि रैंडमली DAY1 2 3 4 को जो भी Current Affairs आ रहा है और कोई आपको कुछ दे रहा है तो बस उसी की Answer Writing की प्रैक्टिस में लगे रहो। ये मास हिस्टेरिया आपको कोई ज़्यादा फ़ायदेमंद नहीं रहेगा। आपको लोग तो ऐसा ही आपसे करवाएंगे क्योंकि उनको तो डेली page व्यूज़ चाहिए, सब्सक्राइबर बढ़ाने हैं, एड रेवेन्यू बढ़ाना है, test series के लिए कस्टमर पैदा करने हैं। इसलिए ये कहना फैशनेबल हो गया है कि मैं तो DAY1 से Answer Writing करती थी, रादर देन सेइंग कि मैंने पहले इतने दिनों तक अपना, अ, पसीना खून पसीना बांध के सिलेबस कंप्लीट किया था और फिर मैं तैयारी कर रहा था Answer Writing. वापस आते हैं तो मैं आपको कह रहा था कि दो सवाल मैं आपको दिखाता हूँ, अगर आप उसके DAY1 पे अच्छे जवाब लिख सके तो आप कर सकते हैं। तो पहला साइक्लोन अम्फान, उसके एग्जाम्पल से तो हमें साबित हो गया कि DAY1 पर नहीं, जब सिलेबस कंप्लीट हो उस सब्जेक्ट का तब Answer Writing करनी चाहिए। Another question, seventy fifth of the second world war, इसका एक मॉक क्वेश्चन ट्राई करते हैं। On the eighth May 1945 Germany was first defeated militarily and then it was defeated politically and economically by the allied powers. Elaborate 15 marks 250 words. 8 मई 1945 को मित्र राष्ट्रों द्वारा जर्मनी को पहले सैन्य रूप से और उसके बाद राजनीतिक और आर्थिक रूप से हराया गया था, विस्तृत कीजिए। अब ये प्रश्न की क्या कंटेक्स्ट है? इसका कंटेक्स्ट ये है कि 2020 में सेकंड वर्ल्ड वॉर को एंड होने की घटना को 75 इयर्स पूरे हो रहे हैं। तो ये शताब्दी अवसर के अनुसंधान में यूरोप में बहुत सारी जगह पर परेड सेरेमनी होती रहती है और न्यूज़पेपर में उसके कभी-कभी कॉलम्स आते रहते हैं। और आप जानते हैं E-learning साइट में ये सिस्टम है कि क्वेश्चन स्टेटमेंट डाल दो, कोई न्यूज़पेपर कॉलम का यूआरएल आर्टिकल डाल दो और ये हो गया आपका डेली Answer Writing प्रैक्टिस। इस पे कमेंट करो, इलेबरेट करो। हाँ, तो बस मैं भी आपको बोलता हूँ, करिए, कमेंट करिए, इलेबोरेट करिए।
क्या इसका अच्छा जवाब DAY1 पर लिख सकते हैं? भाई जवाब लिखने से पहले पूरी वर्ल्ड हिस्ट्री पढ़ी होनी चाहिए। इंट्रोडक्शन, तो वहाँ पर सिर्फ सेकंड वर्ल्ड वॉर नहीं, उसके पहले क्यों वर्ल्ड वॉर हुआ था, तो inter war years, treaty of Versailles, rise of Hitler, थोड़ी बहुत आपको जा-, जानकारी होगी तो आप अच्छा एक इंट्रोडक्शन बना सकते हैं। देन द पार्ट कि मई 1945 में जर्मनी का मिलिट्री डिफीट हुआ, तो हाँ, वो तो बिना पढ़े भी लोग हवाबाजी में वर्ल्ड वॉर की मूवी देख के कुछ भी जवाब लिख सकते हैं। That part is not difficult. The real challenge is, प्रश्न में आगे ये पूछा गया है कि पहले मिलिट्री रूप से हराया मित्र राष्ट्रों ने और फिर इकोनॉमिक और पॉलिटिकल रूप से भी हरा दिया, वो कैसे? Then you have to talk about what happened after the surrender of Germany. कि जर्मनी का आप जानते हैं ईस्ट जर्मनी वेस्ट जर्मनी ऐसा पार्टीशन हो जाता है, तो उस हिसाब से ट्रेड, फैक्ट्री, अनएम्प्लॉयमेंट, इन्फ्लेशन के सब प्रॉब्लम्स दोनों जगह क्रिएट होते हैं, क्योंकि natural resources, factory, specialist labourer वो आधे आधे इधर उधर बिखर गए। इसके चलते जर्मनी आर्थिक रूप से टूटने लगा। पॉलिटिकल डिफीट भी हो गया, क्योंकि एक जर्मनी के अब दो हिस्से हो गए, ईस्ट जर्मनी वेस्ट जर्मनी, और दोनों ही जगह पर रशिया और यूएसए अपने अपने पपेट रिजीम और लोगों को खड़ा कर देते थे। So it was not helping into some type of real and practical democracy. So that resulted into political defeat of the German. And lastly conclusion. Conclusion में आप क्या लिख सकते हैं? इधर भी अगर सोचना शुरू करें कि हाँ ये सब हुआ बट अल्टीमेटली जर्मनी का वापस रीयूनिफिकेशन और फिर वो गाड़ी पटरे पर आती। So conclusion could be something like thus Germany was defeated militarily, politically and economically, and this period of downturn और turmoil continued until the fall of Berlin Wall and German reunification in 1989। जब वो दीवार का ध्वस्त होता है वापस मिलते हैं, और अब तो हम जानते हैं कि वापस वो एक इकोनॉमिक पावर बन गया। खैर अभी प्रेजेंट डे यूरोपियन यूनियन बना है और वहाँ तक भी खींचने की ज़रूरत नहीं, बट कम से कम बर्लिन वॉल का पतन तब तक का अगर आपने लिखा है then it helps you give a proper impression कि हाँ अच्छा कंक्लूजन बनाया है। So now the challenge is DAY1 को Answer Writing ki Pipudi बजाओगे तो मैक्सिमम आपको इतना पता होगा कि वर्ल्ड वॉर टू हुआ था और जर्मनी हार गया था, लेकिन ये जो बाकी की चीज़ें हैं कि कैसे economic political defeat and this fall of German, uh, Berlin Wall, ये ऐसा नहीं कि आसमान से गिर रहा है, ये सब चीज़ें भी एनसीईआरटी में दी गई है, कोल्ड वॉर से लेके सब चीज़ें, लेकिन वो आपने पढ़ना पड़ेगा एंड इट टेक्स टाइम। ऐसा नहीं DAY1 को एक न्यूज़पेपर कॉलम पढ़ लिया और जवाब अच्छे बन गया। और इधर भी वही सीन होगा कि बिना कुछ पढ़े हवाबाजी में एक कॉलम से आपने जवाब बना दिया without finishing the entire world history syllabus, तो हवाबाजी में बस ये कि जर्मनी सफर्ड ह्यूमिलेटिंग डिफीट, उसकी इकोनॉमी डेवास्टेटेड, जीनेरिक टर्म में, लेकिन कोई लॉजिकल उसका एक्सप्लेनेशन नहीं देते कि ऐसा कैसे हुआ था। Not highlighting the special, uh, specific issues surrounding the partition of Germany and not writing an imp-, impactful conclusion up to the fall of Berlin Wall.
जिसके चलते आपको इधर भी सपोज 15 मार्क का प्रश्न है तो 5 या उससे कम mark, average type of mark मिलेंगे, रैंक आपका आएगा नहीं, सिलेक्शन आएगा नहीं, प्रॉब्लम्स। यानी ये जो Toppers अपने page views और सब्सक्राइबर बढ़ाने के लिए या किसी की test series प्रमोट करने के लिए ऐसा बोलते रहते हैं कि UPSC की तैयारी के मैं तो DAY1 से ही ये सब करता था, Mains Answer Writing प्रैक्टिस, उसका ये महल देखकर बहुत सारे फर्स्ट टाइम वाले एस्पायरेंट होते हैं वो अपनी झोंपड़ी जला देते हैं कि बाढ़ में गया सिलेबस कंप्लीशन और सब, मैं तो DAY1 से ही सीधा वर्ल्ड हिस्ट्री का Answer Writing शुरू कर दूंगा और ऐसे न्यूज़पेपर कॉलम रैंडम सीक्वेंस में पढ़ूंगा तो अपने आप मेरे में ब्रह्म ज्ञान आ जाएगा। Will not going to happen. Another question, Atmanirbhar Bharat is not just a mere fiscal stimulus package but also a set of reforms for the ease of doing business and ease of availing credit. Elaborate. Mains paper 3 economy 250 words में जवाब लिखिए। आत्मनिर्भर भारत सिर्फ एक राजस्व प्रोत्साहन का पैकेज नहीं है, बल्कि व्यापार करने में सुगमता और ऋण लेने में सुगमता का भी पैकेज है। इसको आप विस्तृत करिए। इधर भी एक आध कोई इंडियन एक्सप्रेस का एक्सप्लेन सीरीज का आर्टिकल का मैं लिंक दे दूं और फिर लिखो जवाब। अच्छा जवाब नहीं लिख सकते, आपके पास कुछ पहले बिल्डिंग ब्लॉक्स होने चाहिए। बिल्डिंग ब्लॉक्स इस जवाब के क्या है? बैंकिंग सेक्टर, बैंकिंग सेक्टर में मॉनेटरी पॉलिसी, उसका क्या, उसमें ये रेपो रेट होता है, ये वाली चीज़ होती है, आरबीआई ने ये बोला, फिर उसको आत्मनिर्भर भारत में ये किया गया, लोन्स का इशू, एनपीए का इशू, वो सब बातें। देन बजट, तो taxation, subsidy, FRBM act, fiscal deficit, fiscal stimulus, ये सब क्या होता है, थोड़ी थोड़ी समझ होनी चाहिए। GDP, saving, investment, capital formation, ease of doing business, ये सब की कुछ समझ होनी चाहिए। ऐसा नहीं कोई एक न्यूज़पेपर कॉलम या कोई listicle, these are the 10 important features of Atmanirbhar Bharat, और फिर आप ये जवाब बना सके। Well, you also have to explain कि पहले लोन लेने में सुगमता नहीं थी, ईज ऑफ क्रेडिट पहले नहीं था, और अब ऐसा किया तो इसमें ईज ऑफ क्रेडिट है। पहले ये वाला प्रॉब्लम था फैक्ट्री या टैक्सेशन या लेबर लॉज में, अब इसको ठीक किया तो अब ये ईज ऑफ डूइंग बिजनेस है। So like that you have to logically justify your answer, otherwise you will not get the good marks. तो इधर भी पहले इकोनॉमी के आपने अच्छे खासे सब बिल्डिंग ब्लॉक कंप्लीट किए होने चाहिए, फिर जाके आप उसकी subject wise topic wise answer writing practice करो। ये नहीं कि एक दिन साइक्लोन पकड़ा, दूसरे दिन वर्ल्ड वॉर, तीसरे दिन इकोनॉमी पकड़ लिया। तो प्रश्न ये होता है कि ये Toppers ऐसा कुछ Toppers सच क्यों नहीं बोलते? अगर चाहे तो वो पूरा सच बोल सकते हैं। पूरा सच ये होगा, फॉर एग्जाम्पल वो बोल सकते हैं कि मेरा पॉलिटी सिलेबस कंप्लीट हो गया था और उसके बाद मैं Mains पेपर 2 और वहाँ पर रोल ऑफ सिविल सोसाइटी और प्रेशर ग्रुप्स के बारे में पढ़ रही थी। उस वक्त मैंने वो सिविल सोसाइटी और प्रेशर ग्रुप की Answer Writing DAY1 से शुरू कर दी, क्योंकि मुझे बैक एंड में जो भी पॉलिटी, डायरेक्टिव प्रिंसिपल और वो सब चीज़ें पता थी। So that means DAY1 of reading Mains paper 2 civil society pressure group, क्योंकि मेरे पहले के बिल्डिंग ब्लॉक्स मेरे पास तैयार थे, तो मान सकते हैं हाँ वो बात जस्टिफाइबल है। या फिर वो ये बोल सकते हैं कि मेरा एंशियंट और मिडिवल हिस्ट्री का सिलेबस कंप्लीट हो गया था। मुझे पता था पहले ये वाला राजा आया, फिर ये वाला राजा आया, फिर ये वाला राजा आया, और ये वाले राजा ये ज्योग्राफिकल एरिया में थे, ये वाले राजा ये धर्म को मानते थे, वो सब मेरे को पता था। उसके बाद जब मैंने आर्ट एंड कल्चर पढ़ना शुरू किया तो उसका सब टॉपिक मेरे पास आया गांधार आर्ट, तो मैंने उसकी Answer Writing DAY1 से शुरू कर दी। DAY1 किसका? गांधार आर्ट पढ़ने का DAY1, क्योंकि मेरा उससे पहले हिस्ट्री का वो सब मुझे पता था कि आगे पीछे इंट्रोडक्शन कंक्लूजन में क्या लिखना है। लेकिन वो ये पूरा सच नहीं बोलते, वो सिर्फ पार्शियल ट्रूथ बोल रहे हैं कि DAY1 से Answer Writing प्रैक्टिस शुरू कर दी। या ऐसा भी कुछ हो सकता है कि मेरा फर्स्ट UPSC अटेम्प्ट में मैंने फ्रीडम स्ट्रगल तो पूरा बाय हार्ट स्पेक्ट्रम की किताब से पढ़ लिया था, तो फिर मैं जब सेकंड UPSC अटेम्प्ट दे रहा था तो उसके DAY1 से मैंने सीधा फ्रीडम स्ट्रगल के Mains Answer Writing की तैयारी शुरू कर दी, क्योंकि मेरा फ्रीडम स्ट्रगल की सिलेबस कंप्लीट था, मुझे पता था कि ये वाला घटना हुई, उसके बाद गांधी का आगमन, फिर ये वाला समिट हुआ, फिर ये हुआ। But they are not telling the full truth, they are only telling the partial truth कि I started answer writing on DAY1. ऐसा क्यों हो रहा है? कुछ केस में Toppers फुल सेंटेंस में पूरी डिटेल में बात कर रहे हैं, लेकिन उसके बाद कोचिंग क्लास वाले और E-learning वेबसाइट वाले उनके सक्सेस इंटरव्यू या सक्सेस स्ट्रेटेजी वीडियो के सिलेक्टेड पार्ट्स को ही हाईलाइट करते हैं अपना प्रोडक्ट प्रमोट करने के लिए। कुछ बार ये होता है कि Toppers कोई अवेयरनेस सेमिनार कर रहा है और उसके पास बहुत ज़्यादा टाइम नहीं होता, तो जल्दबाजी में वो बोल देता है ऐसे जनरलाइज स्टेटमेंट कि हाँ वो तो DAY1 से ही शुरू कर देना चाहिए वगैरह। कुछ बार कुछ Toppers ऐसे हैं जिनको बस जनता के सामने I am very cool, I am very awesome ऐसा दिखाना है, तो मैं बहुत मेहनत करके पास हुआ तो उसमें तो कूलनेस और ऑसमनेस किधर है, तो फिर वो ऐसा मैं तो विदाउट स्टडिंग एनीथिंग पास हो गया, या मैंने तो तैयारी करी लेकिन ऐसे नॉन कन्वेंशनल तरीके से करी कि मैंने ये वाला नहीं पढ़ा, मैंने ये वाला नहीं देखा, मैंने इसका ये काम पहले कर दिया। सो देयरफॉर वो कूल और ऑसम स्थापित करने के लिए प्रस्थापित सिद्धांतों के विपरीत जाकर मैंने कैसे सफलता हासिल की, ऐसी अपनी एम्बेलिश टाइप की बड़ा चढ़ाकर बनाए वाली स्टोरी बताते हैं। लेकिन ज़्यादातर तो मुझे लगता है कि इनके ऐसे झूठ और पार्शियल ट्रूथ के पीछे Coaching Mafia का हाथ है, क्योंकि अल्टीमेटली टॉपर के सक्सेस स्ट्रेटेजी और सेमिनार वो फाइनेंस कौन करता है? कोचिंग वाले। उसके लिए पच्चीस हज़ार, पचास हज़ार, लाख रुपए, कुछ बार कैश नहीं दिया तो आईफोन या कोई गिफ्ट दे दिया जाता है कि आप आके हमारे क्लास में ऐसा कुछ सेमिनार या स्ट्रेटेजी की लेक्चर करो। तो जब आपको टॉपर को इतना हैंडसमली पैसा मिल रहा है तो स्वाभाविक है उस वो भी थोड़ा मॉरली ऑब्लाइज्ड फील करता है कि मुझे भी इनका प्रोडक्ट थोड़ा सेल करने के लिए अच्छे दो तीन वाक्य बोलने चाहिए, तो वो बिकाऊ लोग बोलते रहते हैं।
कुछ बार तो टॉपर और कोचिंग क्लास ओनर उन दोनों के बीच कोई भेद रेखा बचती नहीं। जैसे 2017 में एक UPSC टॉपर था सफ़ीर करीम, आईपीएस में सिलेक्ट होते हैं ये सब, और उसके बाद अपने ही कोचिंग क्लासेस केरला तमिलनाडु इलाके में चला रहे थे। और फिर उनको वापस लगा कि नहीं आईपीएस में मज़ा नहीं, मुझे आईएएस बनना है, तो वापस एग्ज़ाम में रीअपियर होते हैं और वहाँ Mains एग्ज़ाम लिखते वक्त ब्लूटूथ डिवाइस लेके आए थे और उनकी वाइफ उनको जवाब लिखा रही थी, ऐसे चोरी करते वो पकड़े गए। IPS officer on probation caught cheating in UPSC exam via Bluetooth headset, arrested in Chennai. तो जब ऐसे लोग टॉपर्स बन रहे तो वो क्या आपको ट्रू और इम्पार्शियल एडवाइस देंगे, सोचने का विषय है। मित्रों, बिजनेस पर्सपेक्टिव भी बहुत सारे हैं इसके। सपोज 2018 की बात करें, फाइनल वैकेंसी या पोस्ट अराउंड 812 थी, तो उस हिसाब से उन्होंने गिन के रखा हो गया कि अराउंड 2.5 टाइम्स लोगों को हम लोग इंटरव्यू के लिए बुलाते हैं, तो उस हिसाब से मेन से इंटरव्यू में करीब 2000 लोगों को क्वालिफाई किया। फिर ये भी तय होता है कि जितनी वैकेंसी है उससे 12-13 गुना लोगों को प्रीलिम में क्वालिफाई करेंगे, तो उस हिसाब से अराउंड 10,000 लोगों को प्रीलिम में क्लियर किया था और Mains लिखने के लिए बुलाया था। कितने लोगों ने प्रीलिम एग्जाम जाके दी थी? 5 लाख लोगों ने। कितने लोगों ने प्रीलिम 2018 में अप्लाई किया था? 10,65,000 लोगों ने। मतलब 10 लाख लोगों ने अर्जी डाली, ऑनलाइन फॉर्म भर दिया, लेकिन उसमें से सिर्फ आधे लोग ही असल एग्ज़ाम देने के लिए रविवार को गए होंगे। यानी आप देख सकते हैं कि almost 50% of the crowd की जो अप्लाई करता है वो तो एग्ज़ाम हॉल तक जाता भी नहीं। ये सब ऐसे लोग हैं कि उनको बस उनके पापा ने बोल दिया तो बस जस्ट बिकॉज पापा said I fill up the UPSC form, they are not serious about the exam. कुछ बार ये होता है कि वो सीरियस होते हैं UPSC के लिए, लेकिन पहले स्टाफ सिलेक्शन बैंक या स्टेट सर्विस एग्ज़ाम की कोई डेट आगे पीछे होगी तो UPSC अटैम्प्ट मेरा बिगड़ नहीं जाए, कम तैयारी में ऐसा सोच के अटैम्प्ट देने के लिए नहीं जाते। बट द पॉइंट इज़, जब आप बात करते हैं कि Mains Answer Writing, तो उसकी पात्रता मतलब मेंटल क्वालिफिकेशन किसकी होगी? ऐसा आदमी जिसका प्रीलिम का बहुत सारा सिलेबस, Mains का सिलेक्टेड ब्लॉक्स का सिलेबस कंप्लीट किया है, वो आदमी उसकी पात्रता रखता है कि वो कुछ जवाब लिखे और वो देखने लायक होगा। सो पोटेंशियल कस्टमर और subscriber base for the mains books, mains coaching and mains test series वो कितना हो सकता है? 10,000 लोग Mains लिख रहे हैं, बहुत सारे लोग ऐसे होंगे 1-2 मार्क के लिए उनका प्रीलिम क्लियर नहीं हुआ, तो बहुत खींच के भी पूरे भारत में मतलब 20 से 40 हज़ार ही लोग ऐसे होंगे जो कि Mains Answer Writing की दम रखते हैं। तो अगर कोई कोचिंग क्लास वाले ने, कोई वेबसाइट वाले ने, कोई यूट्यूब वाले ने कस्टमर बेस बढ़ाना है, पेज व्यूज़ चाहिए, सब्सक्राइबर चाहिए, तो ये स्टेज पर मतलब आपका इतना सिलेबस कंप्लीट हो जाए फिर जाके Answer Writing करना, ऐसा बोलेंगे तो 20 से 40 हज़ार लोग ही उसको मिलेंगे। तो क्या करना पड़ेगा? मास हिस्टेरिया क्रिएट करो। इधर ये जो लोग अप्लाई कर रहे हैं या जो अपीयर होने आ रहे हैं, इनको बोलो कि भाई आपने DAY1 से ही फॉर्म भरा तब से आपने Mains Answer Writing की पिपुड़ी बजाना शुरू कर देना चाहिए। और ये बात भी कोचिंग वाला खुद बोले तो लोग सुनेंगे नहीं। सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर के रूप में Toppers को, खास करके जो थोड़े सोशल मीडिया फॉलोइंग ज़्यादा हो, उनको बोल दीजिए कि आप बोलते रहो, तो ये माहौल क्रिएट हो सकता है। And so therefore this nonsense is going on. This is one perspective. Business का एक दूसरा भी पर्सपेक्टिव है कि ट्रेडिशनल Coaching Mafia तो है ही, अभी बाजार में एक और न्यूसेंस एलिमेंट आ गए हैं। बहुत सारे चिकनी चुपड़ी बातें करने वाले jobless MBA and engineer type persons, जिनको UPSC एग्ज़ाम क्या है उसका ज़ीरो से फाइव परसेंट आइडिया या एक्सपीरियंस ही है, लेकिन बस E-learning की साइट शुरू कर देते हैं, यूट्यूब चैनल शुरू कर देते हैं कि DAY1 से Mains Answer Writing ki Pipudi बजाओ, मास हिस्टेरिया क्रिएट करो। और इसमें मेहनत भी नहीं लगती, न्यूज़पेपर का कॉलम कोई भी रैंडमली एक स्टेटमेंट उठा दो और कोई लिंक दे दो और करो डेली Answer Writing. तो इनका क्या होता है, चिकनी चुपड़ी बातें करके बस Google AdSense, YouTube advertisement banner, referral income, Flipkart, Amazon, वो सबसे पैसा कमाना है। थोड़ा नाम बन गया, शोहरत हो गई तो खुद की पेड test series शुरू करो, और आखिर में कुछ नहीं जमता तो डोमेन नेम है वो कोई बड़ी स्टार्टअप कंपनी को बेच दो। मैं ये नहीं कहता ये लोग सब खराब हैं या कुछ बदमाश है, भाई सबको अपना घर चलाना है तो कुछ ना कुछ काम करना पड़ेगा। मैं भी यूट्यूब चलाता हूँ, क्यों? पैसा मिलता है। लेकिन आपने ये भी ध्यान रखना है कि करोड़पति बनने के चक्कर में ये लोग जो खुद करोड़पति बनना चाहते हैं, उन्हें आप करोड़पति बनाने के चक्कर में खुद का अटेम्प्ट तो बर्बाद नहीं कर रहे हैं ये सब मा, मा, मास हिस्टेरिया में कि सिलेबस कंप्लीशन गया बाढ़ में डेली Answer Writing करते रहो। Please don't fall into such traps. ये बात करिए डेली Answer Writing की। मैं आपको कुछ सैंपल देता हूँ। ये लो डेली Answer Writing प्रैक्टिस, और क्या आपने बेवकूफ़ बन के उनकी प्रैक्टिस करनी चाहिए कि नहीं, दैट इज़ द क्वेश्चन. पहला, the destruction caused by cyclone Amphan highlights the failure of the union government's disaster management machinery comment. मैं कहता हूँ ये प्रश्न आएगा ही नहीं, irrelevant question. Second, Atmanirbhar Bharat is a statistical jugglery rather than a real fiscal stimulus package, examine critically. Again I say ये वाला प्रश्न आएगा ही नहीं, इरेलीवेंट है। Third, reverse migration to villages during corona crisis has set Indian economy back by 15 years, elucidate. लोग वापस चले गए, अपनी इकोनॉमी 15 साल पीछे गई है, इसका आप रोना धोना करिए, विस्तृत करके दिखाइए। Again irrelevant question. Discuss the need and significance of incentive based scrappage policy for revival of commercial vehicle sector in India. तो ये जो प्रश्न पूछे गए हैं as a topic, yes it is important कि साइक्लोन अम्फान या आत्मनिर्भर भारत या माइग्रेशन, लेकिन इसको जो पूछने का तरीका है, tone of the answer, context of the answer, ये गलत है। मतलब ऐसे टोन में पूछा गया तो ऐसे इरेलीवेंट मॉक क्वेश्चन में आपने टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए। ये जो बात है incentive based scrappage policy for the revival of commercial vehicle sector in India, भाई इतनी टेक्निकल डेप्थ में UPSC पूछता ही नहीं। So we should not be wasting time in such irrelevant question, भले डेली Answer Writing के नाम पे कोई भी आपको फ्री में मटेरियल पिरोस रहा हो। तो ऐसा इरेलीवेंट क्वेश्चन कौन से होते हैं, इसको कैसे आइडेंटिफाई करें और कैसे ऐसी बेफिजूल की टाइम वेस्ट एक्सरसाइज से हम लोग बचे, उसकी भी मैं आपको बात बताऊंगा। But that I will do in the next lecture. So see you next time.